नमस्कार, आप देख रहे हैं संस्कृति टीवी दोस्तो हिंदु धर्म में शिवलिंग की पूजा का विशेस स्थान है कहते हैं कि भक्त अगर सचे मन से भगवान शिव की पूजा करते हैं तो उनके सारे कश्ट दूर हो जाते हैं वहीं कल्यूग में शिवलिंग को भगवान का स्वरूप मना गया है इसी कड़ी में अगर कोई इंसान मिट्टी की शिवलिंग बना कर उसकी पूजा करता है तो उसको मनोवांचित फल मिलता है तो आज हम आपको इस वीडियो में आपको बताने जा रही है कि मिट्टी की शिवलिंग की पूजा करने से क्या-क्या फाइदा होता है और इसकी पूजा कैसे करें इस विधी से करें पार्थिव शिवलिंग की पूजा पार्थिव पूजन करने से पहले पार्थिव शिवलिंग बनाएं इसको बनाने के लिए किसी पवित्र नदी या तालाब की मिट्टी लें फिर उस मिट्टी को पुष्प चंदन इत्यादी से सुशोभित करें मिट्टी में दूध मिलाकर शोधन करें फिर शिव मंत्र बोलते हुए इस मिट्टी से शिवलिंग बनाने की करिया शुरू करें पूर्व या उत्तरदिशा की और मुख रखकर शिवलिंग बनाना चाहिए पार्थिव शिवलिंग का निर्माण मिट्टी, गाय का गोबर, गुड, मक्खन और भस्म मिलाकर किया जाता है शिवलिंग के निर्माण में इस बात का ध्यान रखें कि ये बारह अंगुल से उंचा नहीं हूँ इससे अधिक उचा होने पर पूजन का पुन्य प्राप्त नहीं होता मनुकामना पूरती के लिए शिवलिंग पर प्रसाद चड़ाना चाहिए इस बात का ध्यान रहे कि जो प्रसाद शिवलिंग से स्पर्स कर जाए उसे ग्रहन ना करें पार्थिव शिवलिंग पूजा का महत्व पार्थिव शिवलिंग की पूजा से अकाल मिर्त्यू का भाय समाप्त होता है शिव जी की आराधना के लिए पार्थिव पूजन सभी लोग कर सकते हैं फिर चाहे वो पुरुछों या फिर महला ये सभी जानते हैं कि शिव कल्यानकारी हैं जो पार्थिव शिवलिंग बनाकर विदिवत पूजन अर्चन करता है वो 10,000 कल्प तक त्वर्ग में नेवास करता है शिप पुराण में लिखा है कि पार्थिव पूजन सभी दुखों को दूर करके सभी मनुकामनाय पूर्ण करता है यदि प्रति दिन पार्थिव पूजन किया जाये तो इस लोक तथा परलोक में भी अखंड शिव भक्ती मिलती है पार्थिव शिवलिंग के सामने समस्थ शिव मंतरों का जाब किया जा सकता है रोग से पीड़ित लोग माहा मिर्तिवंजय मंतर का जाब भी कर सकते हैं दोस्तों उमीद है आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी ऐसी ही धर्म और आस्था से जुड़ी जानकारी के लिए देखते रहिए संस्कृति टीवी धन्यवाद